आलिया भट देखना चाहती है पूजा भट को as a winner of Big Boss OTT season 2 Big Boss OTT season 2 को लेकर आलिया भट ने क्या कुछ reactions दिये हैं आई ये जानते हैं Big Boss OTT season 2 के पहले पाइनलिस्ट अभिशेक मलहान बन चुके हैं शो फिनाले में बस कुछ ही दिन बागी रह गए हैं इस season का winner कौन बनेगा ये तो 12 से 13 August को पता चल जाएगा वेकर फैंस का दावा है के अलविश यादव याफर अभिशेक मलहान बिग Boss OTT season 2 के winner बन सकते हैं अब इन दावों के बीच आलिया भट का रियाक्शन आया है आलिया चाहती हैं के बिग Boss OTT season 2 बहन पूजा भट ही जीते हैं बिग Boss OTT season 2 में अभी अभिश अभिशेक और पूजा भट के अलावा मनीशा रानी बेबी का धूरवे जिया शंकर जरहदीद और अविनाश सचदेव हैं हाली में आलिया को उनकी फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहाली के सीक्वेंस इवेंट के दौरान स्पॉट किया गया था यहां जब आक्टरस से पूछा गया कि वह किसे बिग Boss OTT 2 के विनर के तौर पर देखना चाहती है तो आलिया भट बोली वो पूचा भट यानि अपनी बेहन को ही देखना चाहती है जब इनर वहीं से पहले चंडिगर में भी फिल्म के प्रोमोशन इवेंट के दौरान आलिया से पूछा गया था कि बिग Boss OTT 2 में किसे रॉकी और किसे रानी मानती है जवाब में आलिया ने कहा था एलविश यादव को रॉकी उनकी रॉकी वाली परस्नालिटी है और साथी साथ वेल रानी के तौर पर उन्हें मनीशा रानी का नाम लिया था खास तौर पर उन्हें मनीशा रानी और एलविश बहुत पसंद है वहीं रॉकी और रानी की प्रेम कहानी की बात करें तो 28 जुलाई को रिलीज हुई या फिल अभी तक 6 दिनों में कुछ करोरों की कमाई कमा चुकी है अब ऐसे में आलिया भट के रियाक्शन पर आप क्या कहना चाहेंगे आप हमें बताएं आलिया भट पूजा भट को देखना चाहती है as a winner आप बताएं क्या पूजा भट में है winning qualities क्या वो deserve करती है winner बढ़ना आपके according अपने रियाक्शन जरूर बताएं